ये पलाश वल्ली है, पलाश वेल भी कहते हैं उनको। देखो उनकी दो डहली ऐसे आटा में वड़ लेकर ऊपर चढ़ती है, किसी दूसरे पेड़ का सहारा लेकर ऊपर चढ़ती है, लेकिन उसका आटा वाला इसकी डहली सभी होती है, थड़ भी ऐसी होती है। ये आटा लेकर ही ऊपर चढ़ती है। वेल कहा जाती है, लेकिन बहुत बड़ी होती है, पौधा बहुत बड़ा पेड़ के समान बन जाती है। उसका पात्रा भी देखो, पलाश के समान ही उसका पात्रा है, इसलिए उनको पलाश वेल कहा जाती है। देखो तीन तीन पात्रा की एक एक गुत्थी है, तीन तीन पात्रा की, बिल्कुल पलाश के पात्रा के समान ही उनका पात्रा है। ये अपनी दिव्य चौसठ औषधि है, इसमें से एक औषधि है, रसायन के लिए बहुत काम की है। उसका कंद में पीला रस निकलता है जो पारद को तीव्र रीति से बंधन करता है और पीले काम में वो उपयोगी होता है। बहुत काम की वेल है ये। चौसठ दिव्य औषधि में से अपने एक औषधि कहा जाती है। और पारद का जो 108 संस्कार दिया जाता है, इसमें भी एक संस्कार 108 में से एक संस्कार इसी के रस का आता है। उसके कंद के पीले रस का संस्कार दिया जाता है, जो अपने शास्त्रों में 108 संस्कार कहा गया है। इसमें से एक संस्कार इसके कंद के रस का होता है। बहुत दिव्य औषधि है ये। ये गुजरात में सोनगढ़ में डांग आहवा के जंगल में है ये। देखो कितनी बड़ी पेड़ के समान वेल बन गई है। देखो चारों तरफ उनकी डहली जो निकलती है, डाली जो निकलती है, वो सब आटा के समान ही है। गोल गोल आटा घूमती है, ऐसे ही है सब। देखो देखो उसकी हर डंक थड़ देखो, उसकी हर डाली देखो, वो आटा के समान ही रहेगी, बड़ा पेड़ जैसी बनती है। देखो पलाश वेली बहुत रसायन के लिए काम की चीज़ है। इसको पलाश वेली भी कहते हैं, पलाश तिलिका भी कहते हैं, हस्तकर्णी पलाश भी कहते हैं और पलाश वल्ली भी कहते हैं।